Hello friends, welcome back to my channel खाने का जुगाड़। अभी तक चैनल सब्सक्राइब ना किया गया है तो प्लीज़ कर दीजिए। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मेथी मटर मलाई की रेसिपी, जो कि बहुत इजी है बनाने में और बहुत टेस्टी है। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने लिए हैं प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक और काजू। मैंने मेथी मटर मलाई बनाने के लिए मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने इन सबको शैलो फ्राई किया है, प्याज, काजू और टमाटर। थोड़ा सा मैंने नमक भी डाल दिया। नमक ऐड करने से टमाटर अच्छी तरह से कुक हो जाएँगे जल्दी। अब प्याज, टमाटर, काजू को हम मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। एक्चुअली मुझे बहुत ज़्यादा जल्दी हो रही थी तो मैंने इसमें थोड़े से आइस क्यूब्स डाल दिए ताकि मिक्सर का जार ज़्यादा गर्म ना हो और इसके साथ मैंने अदरक भी डाला है। तो अगर आप भी बहुत बिज़ी है और आपको भी तुरंत ही ग्रेवी बनाना हो, ग्रेवी पीसना हो मिक्सर में, तो आप भी थोड़े से आइस क्यूब्स डाल सकते हैं। इससे मिक्सर ख़राब नहीं होगी और एकदम से बहुत गर्म नहीं होगी। अब मैंने कढ़ाई में बटर डाला है। बटर डालने के बाद मैंने हरी मिर्च, लहसुन, जीरा और हींग डाल दिए। इसके बाद जो हमने ग्रेवी बनाई है उसको हम अच्छे से कुक करने रख देंगे। खाने का जुगाड़ सब्सक्राइब करने के बहुत सारे बेनिफिट है। आपको इजी, हेल्दी, टेस्टी रेसिपीज़ के साथ इंदौर के street food, local places and बहुत सारे होटल्स एंड रेस्टोरेंट के रिव्यूज़ भी मिलेंगे। तो जल्दी से सब्सक्राइब और लाइक तो बनता है। अब हम ग्रेवी में ऐड करेंगे नमक। नमक से ग्रेवी जल्दी कुक हो जाएगी। साथ ही में हम एक कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल गरम करेंगे, उसमें डालेंगे हम मेथी और मटर अच्छे से कुक होने के लिए। मेथी को मैंने अच्छी तरह से धो के साफ़ कर लिया था और मटर को भी। तो अब ये मेथी मटर जब तक कुक हो रहे हैं तब तक हम हमारी ग्रेवी में मसाले ऐड करते हैं। तो बेसिक मसाले ही हम इस ग्रेवी में डालेंगे, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर। इसके बाद एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट है शक्कर। जी हाँ, शक्कर मैंने आधा चम्मच ऐड किया है। इसे ऐड करने से ग्रेवी में अच्छा टेस्ट आता है। अब हम लिड को कवर कर देंगे और अच्छे से कुक होने देंगे सब्जी को। इसके बाद हम ऐड करेंगे मेथी और मटर। थोड़ा सा मैंने आधी कटोरी पानी ऐड किया है और साथ में ऐड किया है गरम मसाला। बहुत अच्छी खुशबू आने लग गई है सब्जी की। थोड़ी देर और सब्जी को ढककर कुक करेंगे, फिर ऐड करेंगे इसमें मलाई। तो मैंने घर की फ्रेश दूध की मलाई जो है वो ही यूज़ की है। आप चाहें तो क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं बाहर से लाकर। जैसे ही मलाई ऐड करी सब्जी में एक अलग ही रिचनेस और अलग ही कलर आ गया। वाओ, मतलब बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है। आप देख ही सकते हैं। थोड़ी देर और कुक करने के बाद ये हमारी सब्ज़ी रेडी हो गई है। आप इसे रोटी, पराठा, नान, कुलचा किसी के भी साथ इंजॉय कर सकते हैं। बहुत अच्छी लगती है खाने में। आप ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा। मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।